केतु भी राहु की तरह एक छाया ग्रह माना गया है। इसका भी हमारे जीवन में बहुत अधिक प्रभाव देखने को मिलता है। यदि केतु अशुभ प्रभाव दे रहा हो तो आपको चितकबरे कुत्ते और गायों को खाने की सामग्री देनी चाहिए, गाय को हरा चारा देना चाहिए, अशोक का पेड़ लगवाना चाहिए और कोयले के टुकड़े पानी में प्रवाहित करने चाहिए। चींटियों को आटे में शक्कर मिलाकर दें, छोटी कन्याओं को मीठा भोजन कराएं। केतु की शांति के लिए सबसे अधिक कुत्ते की सेवा करनी चाहिए। कुत्ते को आप नियमित रूप से मीठी रोटी खिलाएं, गणेश जी की नियमित रूप से सेवा करें, गणेश जी के द्वादश नामों का पाठ करें, लोहा, तिल, तेल, सप्त धान्य का दान करें, नारियल, उड़द आदि की दान, दाल दान करने से भी केतु की शांति होती है। परिवार में बुजुर्गों की सेवा करें, ऐसा करने से केतु प्रसन्न हो जाता है और रातु रा, जातक को खुशहाल जीवन देता है। माता पिता की सेवा करने से और केसर का तिलक लगाने से केतु का प्रभाव कम होता है। काली और सफ़ेद चीज़ों का दान करें, धार्मिक यात्राएं करें, मंदिरों की यात्राएं करें, दान पुण्य करें। कहते हैं यदि केतु खराब हो जाए तो ऐसे व्यक्ति का पैसा मुकदमेबाजी में मुकदमेबाजी में ही खर्च होता है। दाम्पत्य जीवन में अलगाव हो सकता है। केतु के अशुभ होने से माता को बार बार कष्ट प्राप्त होता है, संतान संबंधी समस्याएं बनी रहती हैं। और यदि जन्म कुंडली में केतु शुभ स्थान पर हो तो ऐसे जातक को आकस्मिक धन की प्राप्ति होती है। ऐसे व्यक्ति को लॉटरी सट्टे से धन लाभ होता है। यदि केतु लगन में बैठा हो तो ऐसे व्यक्ति जीवन में अमीर बनता है, धनवान होता है और खुशहाल जीवन जीता है। ऐसे जातक को अपनी संतान से कोई भी कोई ना कोई परेशानी अवश्य बनी रहती है। ऐसे जातक को अपने माता पिता की सेवा करनी चाहिए। केतु यदि दूसरे स्थान में बैठा हो तो ये शुभ माना गया है। ऐसे जातक को संपत्ति से बहुत लाभ मिलता है। केतु यदि पराक्रम स्थान में बैठ जाए, ऐसे जातक के लिए शुभ होता है और जातक की संतान भी बहुत अच्छी होती है, परिवार में सुख की प्राप्ति होती है। केतु यदि चतुर्थ स्थान में शुभ होकर बैठा हो तो ऐसा जातक बड़ा ही भाग्यवान होता है और ऐसे जातक की पुत्र संतति अवश्य होती है। पांचवें स्थान में यदि केतु शुभ शुभ हो तो ऐसा जातक धनवान होता है। ऐसे जातक की बुद्धि तीव्र होती है और उसमें घर में उसके पुत्र संतति अधिक होती है। केतु के अलग अलग प्रभाव हर जातक की जन्म कुंडली को देखकर ही पता चलता है कि वो अशुभ भाव में बैठा है या कितना पीड़ित है, यह जन्म पत्री देखकर ही पता चलता है। अतः आप देख लें कि आपकी जन्म पत्री में केतु शुभ स्थान पर है या अशुभ स्थान पर बैठा हुआ है, जब भी आपको शुभ और अशुभ फल की प्राप्ति होगी।